जय हिंद to all the respected aspirants on behalf of Goyala classes. मैं आप सभी का स्वागत कर रहा हूं। जैसे कि टीओ और मेन एटीओ की जो मेंस की क्लासेस हमारी चल रही है, तो उसमें डेली हम आपके साथ एक क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं और जो भी क्वेश्चन जैसे आज हम जो डिस्कस कर रहे हैं उसको ऑलरेडी कल यानी कि yesterday we are already uploading that question जो हम आज डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, तो देखिए शुरू करने से पहले आप हमारी जो goyala classes की वेबसाइट पर लॉगिन करते हैं, वहाँ पर जो टीओ और एटीओ का जो आपको पोर्टल मिलता है, वहाँ पर ऑलरेडी आप क्वेश्चंस की सीरीज़ को देख सकते हैं और उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। जो नीचे कमेंट सेक्शन है वहाँ पर इस क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके अपने आंसर राइटिंग करिए और हमारी जो एक्सपर्ट फैकल्टी है वो उन जो आपकी आंसर राइटिंग है उसको चेक करेगी, राइट। चलिए अब हम सीधे पॉइंट पे आते हैं। जो क्वेश्चन था जो कल आपको दिया गया था वो क्वेश्चन था कि the concept of administrative tribunals was added by the forty second constitutional amendments amendment they are really are, अब ये क्वेश्चन बन रहा है, are they really playing a helping hand for the judicial system in India? मतलब पूछा ये जा रहा है कि जो ट्रिब्यूनल सिस्टम है वो बयालीसवें संशोधन से जोड़ा गया है भारत के संविधान में, यानी कि हमारा जो ओरिजिनल संविधान था उसमें ट्रिब्यूनल का सिद्धांत नहीं था। और ये भी पूछा जा रहा है कि जो ट्रिब्यूनल्स जोड़े गए थे, इनको जोड़ा इसलिए गया था, इस मकसद से जोड़ा गया था कि जो न्यायपालिका पे जो ओवरबर्डन आ रहा है केसेस का, बहुत सारे केसेस पेंडिंग रह जाते हैं इस वजह से, तो वो बर्डन को कम किया जाए। यानी कि कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि जो ट्रिब्यूनल्स हैं, ये जो कोर्ट्स होती हैं, उनका जो कार्य है उसको बांटेगा। तो क्या ये सच में बांट रहा है, ये पूछा जा रहा है। तो इसमें आपको कमेंट करना है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कमेंट आप कैसे करते हैं। उसमें जो भी आप लिखते हैं, चाहे नेगेटिव पॉजिटिव, जो अगर आप नेगेटिव लिखते हैं तो उसका आपको पॉजिटिव भी लिखना होता है। तो देखिए शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मेंस राइटिंग में सबसे पहले आपने इंट्रो देना होता है, ऑलरेडी बता चुका हूं। तो यहाँ पर जो मुद्दा है हमारा, जो मेन मुद्दा है वो ट्रिब्यूनल है। अगर ट्रिब्यूनल ये संविधान में है तो हमें बताना पड़ेगा संविधान में कहाँ पर है, कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ बैठा हुआ है, कौन से अनुच्छेद में बैठा हुआ है। डोंट वरी, वो हम देखेंगे अभी। दूसरा पॉइंट हमने जो देखना है वो जो बॉडी इस्तेमाल होती है बीच का, उसमें हमने जो पूछा गया है, पूछा ये गया है कि जो ट्रिब्यूनल्स हैं, ये जो ट्रिब्यूनल्स हैं, क्या ये जो हमारे कोर्ट्स होते हैं, सी फॉर कोर्ट्स, उसको कहीं ना कहीं हेल्प कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें आपको जब आंसर लिखना होता है तो आपने हवा में बात नहीं करनी है इस वाले में भी, क्योंकि ये डेटा ऑलरेडी दिया गया होता है कि अभी भी अगर ट्रिब्यूनल है तो कितने केसेस पेंडिंग कम हो रहे हैं या ज़्यादा हो रहे हैं, जो कि वो डेटा मैं आज आपको देने वाला हूँ वो ऑथेंटिक डेटा है, पीआरएस का डेटा है, पीआरएस का डेटा है, तो ये ऑथेंटिक डेटा है, तो इस डेटा को आप संभाल के रखिएगा। ठीक है, तो यहीं पर से हम जब देखेंगे कि क्या केस पेंडिंग बने हैं नहीं बने हैं। अगर पेंडिंग बने हुए हैं, अगर ट्रिब्यूनल के होते हुए भी पेंडिंग केसेस हैं, तो उसका लास्ट में हम कुछ ना कुछ सॉल्यूशन देंगे, वो सॉल्यूशन हमारा खुद का होता है। तो ये एक मेंस राइटिंग है, राइट। तो इन जो एक मैंने आपको ये स्ट्रक्चर बताया है, अब आइए फैक्ट्स देखते हैं, राइट। तो देखिए जो फैक्ट्स हैं वो ये हैं, जो ट्रिब्यूनल होता है एक क्वासी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन होता है। क्वासी जुडिशियल मतलब होता है इसके पास जुडिशियल जैसी पूरी शक्तियां नहीं होती है ट्रिब्यूनल के पास। यानी कि जैसे मैं बात करूं तीन सौ दो जिसमें मर्डर की बात होती है, उसके तहत अगर न्यायपालिका चाहे तो किसी को भी फांसी दे सकती है जो तीन सौ दो में कन्विक्ट पाया गया है तो उसको फांसी की सज़ा दे सकती है जुडिशियल सिस्टम। परंतु वहीं जो ट्रिब्यूनल्स होते हैं उनके पास इतनी शक्ति नहीं होती कि वो किसी को फांसी दे सके। तो आप समझ पाए होंगे क्वासी जुडिशियल हम क्यों कहते हैं ट्रिब्यूनल्स को, क्योंकि उनके पास न्यायिक शक्ति होती है परंतु न्यायपालिका के बराबर नहीं होती है। तो आगे बढ़ते हैं। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो कि 1976 में हुआ था, उसके तहत इंट्रोड्यूस किया गया, किसका इंट्रोडक्शन हुआ, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ ट्रिब्यूनल्स, यानी कि ट्रिब्यूनल्स को स्थापित किया गया बयालीसवां संशोधन जो कि 1976 में हुआ था ड्यूरिंग इमरजेंसी। 19, अगर आप देखेंगे 1975 से 77 तक इमरजेंसी लगाई गई थी, तो इसी के बीच बयालीसवां संशोधन होता है और वो क्या लाता है, ट्रिब्यूनल्स। तो हम कह सकते हैं ट्रिब्यूनल्स कब आए हैं, जब आपातकाल लगा हुआ था, राइट। आगे बढ़ते हैं। देखिए साफ लिखा है, अब ऑब्वियसली बात है जब बयालीसवें संशोधन से इन्हें जोड़ा गया है तो were not part of the original constitution. ये जो हमारा संविधान, जो वास्तविक संविधान था जो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, वहाँ पर ट्रिब्यूनल जो है वो नहीं पाया जाता था, ट्रिब्यूनल का विषय नहीं पाया जाता था। आप देखेंगे जब ये जोड़ा गया तो इसको जो आर्टिकल 323 है, याद रखेंगे अनुच्छेद 323 में जोड़ा गया। आपको पता होना चाहिए 315 से लेकर 323 जो अनुच्छेद हैं, 315 से लेकर 323 जो अनुच्छेद हैं वो लोक सेवा आयोग की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? लोक सेवा आयोग की बात करते हैं। तो वहीं पर ये जोड़ा गया है, तो ये बात याद रखेंगे जब ट्रिब्यूनल्स जोड़े गए हैं आर्टिकल 323 ए, ये आपको देख पा रहे होंगे, और 323 बी। अब देखिए ये भी हमें थोड़ा समझना होता है ये होते क्या है। दोनों ही बात करते हैं ट्रिब्यूनल्स को स्थापित करने की, 323 ए और 323 बी। अब इन दोनों में फ़र्क क्या होता है वो भी हम देखेंगे, डोंट वरी, सारा डेटा मैं आपको दूंगा। देखिए यहाँ पर समझिएगा जो 323 ए है, जब आप संविधान पढ़ेंगे, जब आगे की क्लास जब आएगी मेरी, जो आप पॉलिटी की मैं क्लासेस बना रहा हूँ उसको फॉलो करिएगा, तो जब ट्रिब्यूनल पढ़ाऊंगा तो आपको दिखेगा कि जो 323 में जो ट्रिब्यूनल्स बनाए जाएंगे, जो ट्रिब्यूनल्स बनाए जाएंगे वो बनाए जाएंगे संसद द्वारा, पार्लियामेंट ही बनाएगी, पार्लियामेंट ही बनाएगी। और ये जो ट्रिब्यूनल्स होंगे ये किस मुद्दे को देखेंगे ये भी बताया गया है। ये जो, अ, लोक सेवा, जो पब्लिक सर्विसेज होती हैं, लोक सेवाएं होती हैं, पब्लिक सर्विसेज, पब्लिक सर्विसेज से जो भी जुड़े हुए, अ, मुद्दे होते हैं, जो विवाद होता है, वो जो ट्रिब्यूनल्स बनाए जाते हैं वो थ्री टू थ्री ए में बनाए जाते हैं। और कौन बनाता है? पार्लियामेंट। यानी कि जो राज्य की विधानसभाएं हैं वो थ्री टू थ्री ए का प्रयोग नहीं कर सकती हैं, ये बात याद रखेंगे। और वहीं मैं अगर थ्री टू थ्री की बात करूं, वहीं मैं अगर थ्री टू थ्री बी की बात करूं तो यहाँ पर ट्रिब्यूनल्स बनाए जा सकते हैं, दोनों ट्रिब्यूनल्स बनाए जाएंगे दोनों के द्वारा, यानी कि संसद यानी कि पार्लियामेंट के द्वारा भी, और जो हमारे राज्य की जो विधानसभा होती है यानी कि स्टेट जो लेजिस्लेचर्स होते हैं वो भी बना सकते हैं। यानी कि यहाँ पर केंद्र और राज्य, केंद्र यानी कि संसद और राज्य यानी विधान जो मंडल है राज्य का, वो बना सकता है थ्री टू थ्री बी में दिए गए ट्रिब्यूनल्स को। तो क्या सीखे हम? थ्री टू थ्री का, अ, में केवल संसद के पास शक्ति है कि वो ट्रिब्यूनल्स बना सकती है, और थ्री टू थ्री बी में संसद एवं जो विधानमंडल होती हैं राज्य की वो बना सकती हैं, और थ्री टू थ्री ए में केवल जो लोक सेवाएं होती हैं उसी से जुड़े हुए मुद्दे जो होते हैं उसको देखने के लिए ट्रिब्यूनल बनाया जाएगा, और थ्री टू थ्री बी में अन्य मुद्दे जो हैं उससे संबंधित ट्रिब्यूनल्स बनाए जाएंगे, राइट। तो आगे देखेंगे, आगे डेटा है आपके पास। अब जो थ्री टू थ्री बी है, जैसे कि मैंने बताया था, इसमें जो संसद है, पार्लियामेंट है, और जो हमारी विधान मंडल्स होती हैं, जो स्टेट लेजिस्लेचर्स होते हैं, राइट। देखिए याद रखिएगा, राज्य में विधानसभा और विधान परिषद होती है। भारत में हर राज्य के पास विधानसभा होना अनिवार्य है, परंतु विधान परिषद हर राज्य के पास नहीं है। तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा वर्तमान में भारत में किन-किन राज्यों के पास विधान परिषदें भी हैं, ठीक है। तो आगे देखेंगे कि थ्री टू थ्री में पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर दोनों बना सकते हैं, और ये मुद्दे हैं, देखिए किन-किन मुद्दों पे ट्रिब्यूनल्स ये बना सकते हैं। टैक्सेशन यानी कि कर से संबंधित, फॉरेन एक्सचेंज होता है, और इंपोर्ट एक्सपोर्ट, आयात निर्यात, industrial labour, land reforms, ceiling on urban property, election of the parliament से संबंधित, स्टेट लेजिस्लेचर से संबंधित, food stuff, rent and tenancy rate, माफ कीजिएगा। तो यहाँ ये मुद्दे हैं, इन पे ट्रिब्यूनल्स दोनों बना सकते हैं। कौन? पार्लियामेंट प्लस जो स्टेट लेजिस्लेचर होती है। प्रश्न है क्या सर हमें ये याद करने होते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है, कभी आपको याद करने की जरूरत नहीं है। एक दो याद रखिएगा, टैक्सेशन याद रखिएगा, इंपोर्ट, इंपोर्ट एक्सपोर्ट याद रखिएगा, लैंड रिफॉर्म्स जो होते हैं जो वो याद रखिएगा, थोड़ा बहुत याद रखिएगा, कोई आपसे ऐसा नहीं पूछेगा, ठीक है। वैसे भी आपने मेंस राइटिंग करनी है तो वहाँ पर आप जितना ज़्यादा याद रख के लिख सकते हैं तो आपके लिए फ़ायदा होगा, right. It's all about the merit.
अब देखिए थ्री टू थ्री ए और थ्री टू थ्री में जो अंतर है वो भी हम देख लेते हैं, राइट। देखिए आर्टिकल थ्री टू थ्री ए जो है वो बात करता है ट्रिब्यूनल की, जो सिर्फ पब्लिक सर्विस मैटर्स जो होते हैं, पब्लिक सर्विस मैटर होते हैं, जो लोक सेवा के जो मुद्दे होते हैं उसी में डील करेगा थ्री टू थ्री ए। और थ्री टू थ्री बी जो है वो अन्य मुद्दों पर भी डील करेगा, यानी कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ जो लो, जो लोक सेवा है, पब्लिक सर्विसेज है, उसमें थ्री टू थ्री ए यानी कि केवल पार्लियामेंट बनाएगी ट्रिब्यूनल, और जो थ्री टू थ्री बी है उसमें संसद एवं जो विधानसभाएं हैं वो बना सकती है, और वो अन्य मुद्दे मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ, राइट। दूसरा है कि दूसरा जो डिफरेंस है, पहला हमने देख लिया है, अब दूसरा देख लेते हैं। थ्री टू थ्री ए में क्या होता है, ये केवल यहाँ पर पार्लियामेंट बना सकती है, और थ्री टू थ्री बी में क्या है, पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर दोनों बना सकते हैं। तो देखिए सिंपल सा है, यहाँ पर पब्लिक सर्विस कमीशन की बात की गई, इसमें माफ़ कीजिएगा पब्लिक सर्विसेज की बात की गई है। यहाँ के जो भी ट्रिब्यूनल बनेंगे three two three A, three two three A के जो ट्रिब्यूनल बनेंगे वो केवल क्या देखेंगे, पब्लिक सर्विस मैटर, अन्य कोई नहीं देखेंगे। और थ्री टू थ्री द्वारा जो ट्रिब्यूनल बनाए जाएंगे वो अन्य मुद्दे भी देखे जाएंगे, जैसे टैक्सेशन, जैसे लैंड रिफॉर्म्स, वो मैं ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ। और थ्री टू थ्री ए में जो ट्रिब्यूनल बनेंगे वो बनाएगा कौन, संसद। और थ्री टू थ्री बी में जो ट्रिब्यूनल्स बनेंगे वो दोनों बना सकते हैं, संसद और स्टेट लेजिस्लेचर। तो यहाँ पर अगर आप पहला डिफरेंस देखेंगे तो ट्रिब्यूनल के बारे में बता रखा है कि ट्रिब्यूनल किस, उसका जो जुरिस्डिक्शन होगा वो क्या होगा, और यहाँ पर जो दूसरे वाले में बता रखा है कि इस ट्रिब्यूनल को बना कौन सकता है, ट्रिब्यूनल्स मेड बाय हुम, इसको बना कौन सकता है। तो मुझे उम्मीद है ये डिफरेंस आपको पता चल गया होगा। अब देखिए why is there a need of tribunal, ऐसे ये ट्रिब्यूनल्स की क्यों महसूस हुआ कि ट्रिब्यूनल्स की ज़रूरत है, क्योंकि ओरिजिनल संविधान में तो ऐसा था नहीं, उन्नीस सौ पचास में लागू हो चुका है, फिर छब्बीस वर्ष बाद यानी कि नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में ट्रिब्यूनल्स आए हैं। तो छब्बीस वर्षों में ऐसा क्या महसूस किया गया कि ट्रिब्यूनल्स की ज़रूरत हुई। देखिए ऐसा हुआ, न्यायपालिका के पास केसेस बहुत आए और वो बहुत पेंडिंग जा रहे थे, राइट। देखिए यही है, तो केसेस जो पेंडिंग थे, जो न्यायपालिका में केसेस पेंडिंग थे अलग अलग कोर्ट्स में, तो उस, उसको ओवरकम किया जाए, यानी कि उसको सॉल्व किया जाए, तो इसीलिए ट्रिब्यूनल गठित किए गए, ठीक है। अब tribunals were set up to reduce the workload of the court, यानी कि जो कोर्ट पे जो अत्यधिक भार आ रहा था, अत्यधिक, तो उसको कम किया जाए, इसीलिए ट्रिब्यूनल्स बनाए गए, राइट। ये बात याद रखेंगे। और जिससे कि एक्सपेडाइट डिसीजन हो, मतलब जो डिसीजन निर्णय आए वो फटाफट आए। ट्रिब्यूनल्स के आने से ये फ़ायदा देखा जा रहा था कि जो निर्णय आएंगे वो बहुत जल्दी आ रहे हैं, क्योंकि निर्णय आने में सालों लग जा रहे थे, राइट। बीस बीस साल, तीस तीस, चालीस चालीस साल लग रहे थे, ठीक है। तो इस तरह का निर्णय में डिले हो रहा था, इसलिए ट्रिब्यूनल्स लाए गए कि जो निर्णय है वो जल्दी आए। अब देखिए ये एक ऑफिशियल डेटा है, तो इसको आप भरोसा रख सकते हैं, ये पीआरएस का डेटा है। तो देखिए इसके हिसाब से आप ध्यान से देखिएगा कि जो ज़्यादातर आप देखेंगे इसमें डेटा आपको 2018, 2020 इस तरह का मिलेगा और ये डेटा मिलेगा आपको ट्रिब्यूनल्स के बारे में, यानी कि ट्रिब्यूनल्स कैसा काम कर रहे हैं। अगर ट्रिब्यूनल्स अस्तित्व में है 1976 से, तो क्या पेंडेंसी ख़त्म हो गई है या अभी भी है? तो यहाँ से हमें डेटा मिलता है। तो देखिए मार्च 15 2021 में जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, केंद्र सरकार है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का एक ट्रिब्यूनल है, central government industrial tribunal cum labour court, ये ट्रिब्यूनल भी है और कहीं ना कहीं लेबर कोर्ट भी है। यहाँ पर पेंडिंग जो है वो 7000 से ज़्यादा मामले हैं। जैसे 7312 लिखा है, याद मत रखिए, मैंने हमेशा कहा है लगभग लगभग 7000 पेंडिंग केसेस हैं अभी भी। और देखिए 2021 का डेटा है, दो साल पुराना डेटा है, 2023 चल रहा है। अब देखिए आगे देखते हैं, और वहीं पर फरवरी 28 2021 की बात करें तो आर्म्ड फोर्सेस ट्रिब्यूनल है, उनके पास 18,000 से ज़्यादा केस पेंडिंग है। 18,000 से ज़्यादा जो केसेस हैं वो पेंडिंग है, ठीक है, आर्म्ड फोर्सेस ट्रिब्यूनल के। और जनवरी 1 2018 की बात की जाए तो जो इनकम टैक्स एपेलेट ट्रिब्यूनल है, इनकम टैक्स जो आयकर विभाग है, एपेलेट ट्रिब्यूनल है, उसके पास 91,643 पेंडिंग केसेस हैं, यानी कि लगभग 91,000 के आसपास जो केसेस हैं वो पेंडिंग है। तो देखिए ये रिपोर्ट आपको कोट करेंगे तो अच्छे मार्क्स मिलेंगे, तभी आप इस का सॉल्यूशन दे पाएंगे, क्योंकि आपने कमेंट करना है। कमेंट करते समय हमें कोई ऑथेंटिक रिपोर्ट रखनी पड़ती है। अगर आप ट्रिब्यूनल्स की बुराई कर रहे हैं, यानी कि अभी भी इनके होने से भी केसेस पेंडिंग है, तो आपको एक ऑथेंटिक रिपोर्ट रखनी पड़ती है। तो ये रिपोर्ट का आप इस्तेमाल कर लीजिएगा। तो आप इसको, हमारी जो कॉम्बो Test Series है उसमें ये आपको अवेलेबल किए जाएंगे नोट्स। तो आपको नोट्स बनाने के लिए समय बर्बाद नहीं करना है, क्योंकि दो ढाई तीन महीने में आपका पेपर हो जाएगा, तो आप इन नोट्स को ले सकते हैं, राइट। तो इन नोट्स को आपने इस्तेमाल करना है। देखिए इस नोट्स के आधार पर मैं क्या कह सकता हूँ, मैं क्या सभी, मुझे उम्मीद है मेरे जितने भी एस्पिरेंट्स हैं वो जानते हैं उन्हें क्या कहना है कि कहीं ना कहीं ट्रिब्यूनल्स होने से भी कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा होगा? ट्रिब्यूनल्स आए हैं, है ना। पहले मान लेते हैं खेत है दस बाई दस का, वहाँ एक ही मजदूर काम कर रहा है, अब तो वहाँ चार मजदूर आ गए, तो काम तो जल्दी होना चाहिए। तो रिपोर्ट तो हमें ये दिखा रही है कि अभी भी जो है खेत का काम पूरा हो ही नहीं रहा, पेंडिंग अभी भी है। तो ये, ये वाली स्लाइड मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये बात याद रखिएगा। तो आगे देखते हैं। देखिए इस वजह से क्या हुआ, जब इतने पेंडिंग हुए ट्रिब्यूनल्स के केसेस इतने पेंडिंग हो रहे हैं, तो एक tribunals reform rationalisation and condition of services ordinance, ordinance मतलब होते हैं अध्यादेश। अध्यादेश के बारे में आपको पता होना चाहिए, अनुच्छेद 123 में ये राष्ट्रपति लाते हैं और 213 में ये राज्यपाल लाते हैं अध्यादेश। तो जो अध्यादेश होता है वो आता तो एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर द्वारा है, परंतु वो एक कानून का काम करता है। तो इस अध्यादेश को लाया गया और कहीं ना कहीं जो नौ ट्रिब्यूनल्स हैं उनको ख़त्म कर दिया गया और दोबारा से जितने भी केसेस ये नौ ट्रिब्यूनल्स देख रहे थे वो दोबारा से हाई कोर्ट में आ गया। और कहीं ना कहीं इससे हमें क्या पता चल रहा है, हाई कोर्ट पे और केस बढ़ गए, हाई कोर्ट पे और पेंडेंसी बढ़ गई। मतलब कहीं ना कहीं जो बयालीसवें संशोधन 1976 से ट्रिब्यूनल्स लाए गए थे कि भैया ये कोर्ट की मदद करेंगे, जो पेंडिंग केसेस हैं उनको सॉल्व करेंगे, परंतु क्या देखा जा रहा है, केसेस तो और पेंडिंग हो रहे हैं। इसीलिए अंत में कहीं ना कहीं 2021-2022 के बीच हमने देखा काफ़ी ज़्यादा काफ़ी कानून आए, काफ़ी अध्यादेश आए जिनमें ट्रिब्यूनल्स को ख़त्म किया जा रहा है। एक आपके सामने रखा है। तो सर क्वेश्चन है, क्या मुझे ये पूरा नाम याद रखना पड़ता है? नहीं, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, द ट्रिब्यूनल रिफॉर्म्स ऑर्डिनेंस 2021। आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, अंदर का आप स्किप कर सकते हैं, राइट। तो इसमें आप देखेंगे नौ ट्रिब्यूनल्स को क्या किया है, ख़त्म कर दिया है। तो इससे ये पता चल रहा है कि ट्रिब्यूनल्स अपना काम नहीं कर रहे हैं, और मैं खुद नहीं कह रहा हूँ, ये एक डेटा के हिसाब से हम कह रहे हैं, ठीक है। फिर एक स्टैंडिंग कमेटी बनाई गई कि भैया ऐसा क्यों हो रहा है, ट्रिब्यूनल्स काम क्यों नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए द स्टैंडिंग कमेटी बनाई गई on personal public grievances law and justice 2015 में बनाई गई। तो अब इतना भी लिख देंगे तो चलेंगे। एक स्टैंडिंग कमेटी बनाई गई 2015 में, उन्होंने क्या नोट किया जब उन्होंने रिसर्च करी, ये पाया कि जितने भी बहुत सारे जो ट्रिब्यूनल्स हैं वहाँ पर ये देखा गया है कि वहाँ पर वैकेंसीज हैं, यानी कि जितने लोगों की ज़रूरत है उतने लोगों को नहीं लिया जा रहा है, यानी कि जो नियुक्ति है वो नहीं की जा रही है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं किया जा रहा है। इसीलिए कहीं ना कहीं जो ट्रिब्यूनल्स हैं वो लैक ऑफ मैन पावर की वजह से क्या हो जा रहे हैं, डिसफंक्शनल हो रहे हैं, काम ही नहीं कर पा रहे हैं। तो ये बात आप समझ पा रहे हैं। तो ये कोड भी आपने करना है। तो इससे हमें ये भी पता चल गया कि ट्रिब्यूनल अगर फेल हैं आज के समय में तो क्यों है, क्योंकि वहाँ पर कहीं ना कहीं कमी है मैन पावर की। तो ये यहाँ से आपको दिखा होगा कि कैसे मैंने सॉल्व किया। तो यहाँ से हमने क्या देखा, मैंने आपको एक इंट्रो के लिए पूरा डेटा दे दिया है। इंट्रो के लिए एक सेकंड माफ कीजिएगा, इंट्रो के लिए मैंने पूरा डेटा दिया है आपको, कैसे बयालीसवें संशोधन से जोड़ा गया है इसको, 1976 में हुआ था ड्यूरिंग इमरजेंसी। 323A जोड़ा गया, फिर बी जोड़ा गया। ए के लिए पार्लियामेंट जिम्मेदार है, बी के लिए पार्लियामेंट प्लस स्टेट लेजिस्लेचर दोनों बना सकते हैं। ए में केवल क्या बन सकता है, पब्लिक सर्विस के लिए बना बन सकता है, पब्लिक सर्विसेज जो होती हैं उसके लिए बनेगा, बाकी मुद्दों के लिए यहाँ बनेगा, ये भी हमने देखा। फिर मैंने आपको रिपोर्ट दी थी कि कहीं ना कहीं पेंडिंग केसेस वाली रिपोर्ट दी थी, जहाँ आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि भैया इतने पेंडिंग आज भी है। तो फिर उसके बाद मैंने एक ऑर्डिनेंस यानी कि अध्यादेश की बात की थी कि नौ जो ट्रिब्यूनल्स थे उनको कहीं ना कहीं बंद कर दिया। फिर मैंने बताया आपको जो स्टैंडिंग कमेटी है उसने रिसर्च करी और ये पाया कि कहीं ना कहीं किसकी कमी है, मैन पावर की।
तो अगर मैन पावर बढ़ा दिया जाएगा तो ट्रिब्यूनल कहीं ना कहीं काम करेगा। अच्छा, तो ऐसे आपने एक सॉल्यूशन दे देना है। तो देखिए एक ऑथेंटिक डेटा ऐसे लिखा जाता है, तो इस स्लाइड से आप वो डेटा ले सकते हैं। तो देखिए ये स्लाइड आप तक कैसे पहुंचेगी, जैसे कि आप जानते हैं टीओ और एटीओ बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, दस सालों बाद अब आ रहा है और इसमें डायरेक्ट मेंस लिखना है आपने, ठीक है। तो इसमें तीन papers होंगे और आप देख पा रहे होंगे हमने Test Series बना रखी है इंडिविजुअली हर पेपर की, एक में टेन है तो टोटल हो गए thirty, ten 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 thirty है। तो देखिए आप इंडिविजुअली भी खरीदना चाहते हैं तो it will cost you two thousand nine hundred ninety nine. और अगर आप कॉम्बो लेते हैं, कॉम्बो प्रीमियम जो लेते हैं, इसको मैं रिकमेंड करूंगा आप लीजिएगा। क्यों? क्योंकि तीन के तीन टेस्ट तो आपको मिलेंगे ही, प्लस इसमें गवर्नमेंट अकाउंट के जो चैप्टर वन टू एट है उसमें डिस्कशन भी मिलेगा, प्लस इसमें आपको Study Materials मिलेगा जो भी आपको दिया जा रहा है इस पावर पॉइंट द्वारा, तो ये सब आपको मिलेगा। तो आप समझ सकते हैं आपकी स्टडी कितनी अच्छी हो जाएगी। और जो एक और हमारे पास पैकेज है आपके लिए प्रीमियम लेक्चर्स का है, जिसमें आपको Study Material दिया जाएगा और it will cost you two thousand nine hundred ninety nine only. तो देखिए कॉस्ट इफेक्टिव रखे गए हैं जिससे कि आप पे लोड ना आए, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो टेलीग्राम चैनल है, आप देख पा रहे होंगे उसका लिंक, इसमें आप ज्वाइन करिए क्योंकि इसमें हम डेली अपडेट्स डालते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस होती हैं वो इसमें होती हैं। तो आप इसको लॉगिन कर कर अपनी जो तैयारी है उसको और बेहतर करिए। तो मुझे उम्मीद है आपको ये पसंद आ रहा होगा क्वेश्चन की जो सीरीज़ है, जो मेंस राइटिंग है। और कोई भी आपके क्वेश्चन होते हैं कैसे लिखना है, क्या लिखना है, क्या डेटा उठाना है, क्या नहीं उठाना है, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और देखिए जो भी अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है तो आप कमेंट करिए, आपके कमेंट से हमें कहीं ना कहीं हमारा जो एक मनोबल होता है वो बढ़ता है। तो यहीं से मैं अपना लेक्चर समाप्त करने जा रहा हूँ। और समाप्त करने से पहले आपको लगेगा कि आज एक क्वेश्चन नहीं आया है आपके लिए, क्योंकि मोस्टली हम इस स्लाइड में ही दे देते हैं, तो क्वेश्चन अभी तैयार नहीं है, मोस्ट बहुत जल्द जो हमारी वेबसाइट है उसमें आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। तब तक के लिए खुश रहिए, जय हिंद।